इंशाला, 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 नया पाकिस्तान, नया पाकिस्तान हुकुमत पंजाब के पहले सौ दिन, अन्थत मेहनत से कुछ कर दिखाने का अज़ू, अवाम से किये गए एहद की तक्मील, वजिर आजम इसलामी जमूरिय पागिस्तान, जनाब इमरान खान का विशन, पागिस्तान को ऐसी इसलामी फलाही रियासत बनाना है, जहां हर अमीर तो घरीब के लिए यकसा मौशी और समाजी इनसाफ हो, वजिर आला पंजाब सरदार उस्मान गुजदार के गयादत में सौ दिनों की खलील मुद्द के अंदर-अंदर, हकुमत पंजाब की जानिब से हर शुबे में पाइदार तरकी के लिए, जाम इसलाहाती मनसूबे प पेश कर दिये गए हैं, पंजाब से शहाना कल्चर के खातमे के लिए, हकुमत पंजाब रोजे अवल से ओपन डूर पॉलिसी पर अमल पैरा है, वजिर आला पंजाब अवाम से हफतावार बुनियादों पर मुलाकात करते हैं, और तमाम सरकारी अफसरान भी इस ओपन डू पॉलिसी पर कारबंद हैं, गवरनर हाउस के दर्वाजे अवाम उन्नास के लिए खोल दिये गए हैं, सरकारी खदमात के फराहमी के नजाम को अवाम दोस्त बनाने के लिए, पाकिस्तान के नामबर रिटार्ड, सिवल सर्विट्स, मारूफ सनतकारों और माहरीने तालीम प पर सोने वाले बे आसरा और नादार अफराद को रिहाईश फराहम करना था, इस मकसद के लिए सूब पंजाब के तीन अजला में साथ पनागाहों की तामीर का आगास हो चुका है, इबतदाई मरहले में फौरी तोर पर लाहर में पांच आर्जी पनागाहें पाइन कर दी जहां नादार अफराद को रिहाईश के साथ खाने की सहूलत भी फराहम की जा रही है। इसके लावा मुख्तलिफ सुबाई मेहकमों की जानिब से पहले सौ दिन के दोरान दो अरब रुपे से जायत की बच्चत की गई। इक्तियारात की निचली सता तक मुंतकली और आवाम को सही माइनों में बाइक्तियार बनाने के लिए नए बल्दियाती निजाम का मसाविदा तयार कर लिया गया है। जिसके तहर सूबे के तरक्याती बजट का 30% बराहरास बल्दियाती इदारों के जरीए इस्तेमाल में लाय चाएगा। डिस्ट्रिक्ट डिस्प्यूट रेजूलिशन कमेटीज काइन की जा रही है। रवायती धाना कल्चर के खातिमे के लिए फंजाब पुलीस में जामे इसलाहाद का आगाज हो चुका है। पुलीस खिद्मत मराकिस की इंटिग्रेशन की जा चुकी है। मेडिको लीगल सेटिफिकेट्स की हुसूल का 84 साल पुराना निजाम तबदील हो चुका है। और तमाम डी-एच्क्यू हस्पतालों में पुलीस हेल्प डेस्क काइन कर दिये गए हैं। पुलीस में बिला امتیاز एक्तसाब का अमन शुरू हो चुका है। जिसके नतीजे में धोस लिकायात की बुनियाद पर अब तक 5344 एहलकारान और अफसरान के खिलाफ सखत तादी भी कारवाई की गई है। देशतकरदी के खात्में और अमन और अमान की सूरतहाल पर नज़र रखने के लिए सेफ सिटी प्रोजेक्ट का दारेकार पंजाब के दीगर बड़े शेहरों तक प्हलाया जा रहा है। चंद इंतहा पसंद अनासर ने जब मजभब के नाम पर रियासत को यरगमाल बनाने की कोशिश की तो हकूमत पंजाब ने वजिर आजम इमरान खान की हिदायात पर इन अनासर के खिलाफ ठोस कानूनी कारवाई की। पंजाब तक 157 अरब रुपे मालियत की एक लाख एकर से जायत सरकारी आराजी वागुजार करवाई गई। पर काम का आघास कर दिया गया है। अब्तदाई मरहले में पंजाब के चार अजला में सहत इनसाफ कार्ड्स की फराहमी जनवरी 2019 से शुरू हो जाएगी। सूबे बर में डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ की कमी को पूरा करने के लिए मेरिट की बुनियाद पर 9200 मेल और फीमेल मेडिकल आफिसर्स और नर्सिस की रिकूर्टमेंट की गई है। पाकिस्तान भर में बच्चों और खवातीन में घिजाई कमी की शरा खौफनाक हद तक जादा है। कौम के नाम अपने पहले खिताब में वजिर आजम पाकिस्तान ने इस मसले की जानब कौम की तवज्यो दिलाई। इसी मकसद के लिए पंजाब फूड अथॉरिटी की जानब से मुल्की तारिख में किसी भी सूबे में पहली बार फूड फॉर्टिफिकेशन पॉलिसी का मसावधा तयार किया जा रहा है। पंजाब में स्कूल एजुकेशन के लिए पांप साला हिकमत अमली, न्यू डील का इजरा और पंजाब हाईर एजुकेशन में मजवजा इसलाहत का खाका जारी कर दिया गया है। माजी में मेगा डिवलिपन्ट प्रॉजेक्स और वसाइल का मरकज और महवर सिर्फ चन्द मखसूस शेहर थे जबके जनूबी पंजाब के लाके पसमांदगी और गुर्बत की जीती जागती तस्वीर थे। मुल्क के पसमांदा खितों को तरक्याफता शेहरों के हमपला बनाना वजिर आजम इमरान खान का अहम एजंडा है जिसकी तक्मेल के लिए हकुमत पंजाब ने हकुमती वसाइल कर रोख जनूबी पंजाब की जानब मोड दिया है। जनूबी पंजाब के अवाम की महरूमियों का अजाला करने के लिए वजिर आला पंजाब सरदार उस्मान प्जाब बिजली की सहूलत में असर आई है और वहां तालीम और सहत की सहूलियात को तरजी दी जा रही है। एमर्जनसी सेविसेज 1122 का दायरे कार जनूबी पंजाब के दूर दराज इलाकों तक पहलाया जा रहा है। ट्राइबल एरिया के इलाकों को तैसील कोह सुलिमान का दरजा दे दिया गया है। बॉर्डर मिलिटरी फोर्ज और बलोच लिवीज की इस्तेदाद कार और सलाहियत में इजाफे के साथ साथ 533 आसामियों पर रिक्रूटमिंट की मनजूरी दे दी गई है। इंतजामी बुनियादों पर जिनुभी पंजाब सुबे के गयाम के लिए एक्जेकेटिव कमेटी काइम की जा चुकी है। और मुकमल खुद मुखतार इंतजामी सेकरेटेरियन जुलाई 2019 से अपना काम शुरू कर देगा। हकुमत पंजाब की जानिब से बुलूचस्तान में कार्डिक यूनिट का खयाम अमल में लाया जा रहा है जो बुलूच भाईयों के लिए एक तोफ़ा होगा। नौजवानों को रोजगार के नए मौाके फराहम करने के लिए जामे पॉलिसी वज़ा की गई है और पंजाब स्किल्स डिवलिप्मेंट अथॉरिटी का खयाम अमल में लाया गया है। सुबे भर में बेरोजगारी के खातिमे के लिए हुकुमत पंजाब वखुवत के इश्टराक से अवाम को जाती कारुबार के लिए बिलासूत कर्जाजाद फराहम कर रही है। पहले सौ दिन के अंदर अंदर एक लाग सटाइस हजार छह सो नौ खरानों को तीन आशारिया पांच साथ अरब रुपे मालियत के खर्जाजाद जारी किये गए हैं। सनथि औ अक्तसादी तरकी और मज़्दूरों के हकुप के थहफ़्द के लिए सनथी पॉलिसी और लेबर पॉलिसी की मनजोरी दी जाए चुकी है इसके साथ-साथ सनथों के फरोग के लिए आठ नए समॉल इंडस्ट्रियल जोन्स के खयां की मनजोरी दी गई है ॉजिरा बनाने के लिए नए ने मनसूबों पर काम का आगााज कर रही है। वजिर आजम पार्फितान, इमरान खान के 50 लाग धरों की तामिर के मनसूबे के तहर पंजाब के तीन शहरों में काम का आखास कर दिया ग्या है। सियाहत इंडस्ट्री के फरोग के लिए पंजाब में 11 नए सियाहती मुकामात की निशान दही की गई है जिन पर काम का आगास हो चुका है हकुमत पंजाब गायद आजम मुहम्मद अली जना के फरमुदात की रोशनी में अकलियतों की फिलाह बहबूर और तलबा के तालीमी वजाइफ के लिए मानिरिटी डिवलिप्मेंट फंड को 45 करोड उपे तक बढ़ा दिया गया है खवातीन को समाजी और मुआशी तोर पर खुदमुदार बनाने और सिंफी इम्तियास के खात्मे के लिए विमन इमपावर्मेंट पैकेज का आगाज हो चुका है तशदूत की शिकार खवातीन की फौरी दाजरसी और कानूनी कारवाई के लिए मजीद शेरों में वाइलन्स अगेंस्ट विमन सेंटर्स काइम किये जा रही हैं पंजाब में आहम इंतजामी उहदों पर खावातीन अफसरान के तकरूर की शरा दीगर सूबों के मुकाबले में सबसे ज्यादा है जराद सूबे पंजाब की मैशित में रेड की हड़ी की हैसी तरक्ती है जराद की तरक्की और किसान की खुशाली के लिए सूबे में जराई अमर्जंसी का निफास कर दिया गया है एगरी कल्चर पॉलिसी दो हजार अठारा की मनसूरी दे दी गई है वजिर आला पंजाब की जानिब से किसानों की शिकायात का अजाला करते हुए शुगर मिलों को फॉरन क्रशिंग का आगास करने के अहकमाद जारी कर दिये गए है आभी वसाइल के तहफुज के लिए पहली बार पंजाब वाटर पॉलिसी का मसाविदा तयार कर लिया गया है इसके साथ साथ लाइव स्टॉक की तरकी के लिए जामे हिकमत अमली और मवेशी पाल हज़रात की होसला अफजाई और मकाबले की सहतमन फिजा को बरवान चड़ाने के लिए होर्स एंड केटल शो के इनाकाद की मनजोरी दी जा चुकी है पटवार कल्चर के खात्मे और इस तेहसाली निजाम के खात्मे के लिए वजिर आला पंजाब उस्मान बुजदार ने हर कानून गोई हलके की सता पर अराजी रिकॉर्ड सेंटर्स के खयाम के मनजोरी दे दी है इस जिम्न में पंजाब लेंड रिकॉर्ड अथॉरिटी की जानिब से एक सो पंदरा नए अराजी रिकॉर्ड सेंटर्स की तामीर और बीस मुबाइल यूनिट्स की फराहमी आखरी मराहिल में है स्मॉक की रोक थाम के लिए वजिराला पंजाब की हिदायाद पर महकमा तहफुज माहौल ने आलूद की पहलाने वाले सनती इदारों फसलों के बकायाजात की बजरिया आग तलफी और उड़ा करकट जलाने के खिलाब भरपूर मोहिम चलाई पंजाब में आवाम को पीने के साफ पाने की फराहमी के लिए तरजही मुकामात की निशान दही कर ली गई है इस मकसद के लिए अपनी नौयत की पहली क्लीन डिंकिंग वाटर अथॉरिटी का कयाम अमल में लायर जा रहा है सूबे में खेलों के फरोग के लिए मेगा स्पोर्ट्स इनिशियेटिव का प्लान तयार कर लिया गया है जिसके तहद तहसीलों की सथा पर स्पोर्ट्स कॉम्पलेक्स का कया बंजाब गेम्स 2019 स्कूलों में खेलों की सरगर्मियों को लाजमी करार देना रवायती खेलों का फरोग, स्पोर्ट्स कैलेंडर का इजरा वगरा शामल है वहीकल रिजिस्ट्रिशन के निजाम में करप्शन और जालसाजी के खातमे के लिए नए स्मार्ट रिजिस्ट्रिशन कार्ड का आघास किया जा चुका है हकुमत पंजाब के पहले सौ दिन के अंदर अंदर पंजाब इन्फरमेशन टिकनोलोजी बोर्ड इजिस्ट्रिशन के नए इनकलाबी मनसूबे मतारिफ करवा चुका है जहां शेरी सिर्फ एक फोन कॉल के जरीए अपनी शिकायात रिजिस्ट्र करवा सकते हैं जिन पर फिल फॉर कारवाई की जाती है अभी तो सिर्फ आघास है सिम्त तरुस्त और मन्जिल सामने है तलुए साहर के सौ दिन रोशन कहीं बहार के इमकां हुए तो है रोशन कहीं बहार के इमकां हुए तो है खवतीनों हज़राद आज जिस तक्रीब में हम मौजूद है यह सब एक शक्स का विजिन है वो शक्स जिसने खाब देखा कि पाकिस्तान को करवशन से पाक किया जाए वो शक्स इसने खाब देखा कि पाकिस्तान दो नहीं एक होना चाहिए जहां यकसा इनसाफ हो जहां हर इनसान को जीने की सहूलत और आसानी मैसर हो वो शक्स जिसने बाइस साल अपनी सियासत की जद जहत के बाद थाबित किया कि इनसान चाहे तो अपनी मन्जल हासिल कर लेता है मैं आपके सामने यहां दावत देने जारी हूं आज़ की तक्रीब के महमाने खुसूसी और वजीरासम पाकिस्तान जनाब इम्रान खान बिस्पल्लारमाराहीम यागनाब दो वईयाकनस्ताइम शुक्रिया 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 मुझे पता है कि हम सब तरीक इनसाफ के जलसों को याद कर रहे हैं और हमारे में से कई इस 100 डे प्रोग्राम को जलसा बनाने की कोशिश कर रहे हैं जो कि यह नहीं बन सकता अब आपने आपने खमोशी से सुनना यह जरूरी है आपके लिए कि एक पंजाब गवर्मन ने जो 100 डे प्रोग्राम अपना दिया सौ दिन का मैं यह चाहता हूँ उसरा गौर से आपकी सुन भी रहे थे लेकिन कई गलत जगा पे नारे मार रहे थे क्योंकि आपकी फिर से कोशिश थी कि इसको जलसा बनाने के लिए जो कि यह नहीं है जलसा अब जरा सुनें सबसे पहले अब बास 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 अच्छा जी जबरदस प्रिजेंटेशन थी हमें पता है कि लोग कहते हैं जी आप पुरानी हकूमत की बातें करते रहते हैं यह जरूरी है करना कि आप कंपेर किसे कर रहे हैं जब तक आप यह नहीं बताएंगे कि पहले क्या था और अब क्या है जब तक आपको उनका पता नहीं चलेगा तो किस से आप अपना मौजना करेंगे तो यह जरूरी था बताना कि जो जिस हालात के अंदर यह सूबा मिला है यह उदर से ही आगे जाएंगे ना बिल्ट तो उदर से होगा जिदर से इनको मिला है तो वो बड़ा चाप की प्रिजेंटेशन थी कि तकरीमन बारा सो अरब रुपए का एक सूबा खसारा कर बैठा था और प्राविडिन्ट फंड एक सो अरब का प्राविडिन्ट फंड यानि कि बचारे जो हमारे मुजदूर हैं उनका जो फंड था वो भी हजम कर बैठी थी सो अरब का लेकिन जो सबसे पहले आपने जो बात की जो आपने आखर में बात की कि जो पैसा था जनूबी पंजाब का वो भी खर्च कर दिया गया और जगों पर जनूबी पंजाब का शेयर भी मिला वो बड़ा important है अच्छा अब एक में सबने मेरे से आपने वादा करना है कि ये एक जलसा नहीं है ये जलसा नहीं है मुझे पता हमारा दिल कर रहा है जलसा करने को मेरा भी दिल कर रहा है ये जलसा नहीं है ज़रा गौर से गौर से सुने ज़राब मेरी बात देखें हमारी जिन्दगी के अंदर मेरी जिन्दगी में इस पाकिस्तान गया इस पाकिस्तान वो जगा थी जदर सारा यानि एक युनैनिमस वोट थी पाकिस्तान के उनीस सो सुन्तालीस में और वो जो के पाकिस्तान के लिए तरसते थे और मुझे याद है कि मैं जब एक एक एकजबिशन मैच खेलने गया हिंदुस्तान के खिलाफ ढाका में तो वो मुझे कभी नहीं बूलता कि वो तब तक बंगला देश बन चुका था तकरीबन अठारा साल से बंगला देश था और वह बड़ा खुसा भी था पाकिस्तान के खलाफ वेस्ट पाकिस्तान के खलाफ तो जब मैं वहां हिंदुस्तान के खलाफ 1989 में एक मैच खेला जो हमने जीता उन से तो आप यकीन करें कि मुझे ऐसे लगा कि मैने लोहोर में मैच जीता है सारा का सारा स्टेडियम ढाका में स्टेडियम पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे मारा था और सारे रास्ते में स्टेडियम से जो हमारी बस गई होटेल तक रास्ते में लोग सडकों पे खड़े तालियां बजा रहे थे तो वो हमारे से क्यों अलग हुए यह समझने की बात है कि देखें एक वज़ रहती है कि सारे लोग एक कौम का हिसा बनना चाहते और वो जो सबसे बड़ी वज़ा से एक आम इनसान एक खिता एक कौम का हिसा बनता है वो एक लफस है इंसाफ लोग जब एक माश्रा उनको इनसाफ देता है वो इस माश्रे का हिस्सा बना चाहते है क्योंके इनसाफ किसको चाहिए होता है कमजोर इनसाफ इसलिए चाहिए ने तो ताकतवार उससे जो मर्जी कर सके जुम कर सके और फिर खिता भी मसल एक हिता भी एक मुलक का हिसा बनता है इसलिए раза उनको भूँ और इनसाफ मिलता है तो जब इनसाफ नहीं मिलता वो सबसे बड़ी वज़ा होती है इनतिशार की और अलयदा होता है मुलक से अलयदजी के लिए लोग कंपेञ्ट चलाते हैं तो ये इस पाकिस्तान के लोगों ने का हमें इनसाफ नहीं मिल रहा बार बार कहते रहें कि हमें इनसाफ नहीं मिल रहा नहीं सुना गया और आइस्ता आइस्ता वो मूवम्मेंट पहले इनसाफ पे शुरू ही हकूक की बात हुई पिर आखर में अलेदगी की बात हो गई तो हमने उसे सीखना है एक कौम या एक इनसान या एक इदारा आगई बढ़ता है जब अपनी गलतियों से सीखता है नहीं तो वो गलतियों दुराते रहते हैं और वो ही मिस्टेक्स बाद में और रुकसान पुचाती है तो ये जो हाशिम आपने स्टिस्टिक्स दी हैं कि जो पैसा पिछले साथ साल में धाई सौ अरब गाले बार आपने का कि धाई सौ अरब रुपया जनूबी पंजाब का वहां खर्च ली हुआ तो इसका मतलब कि एक एसास महरूमी पैदा होगी और ये बढ़ती जाए नी थी इसी तरह बलुचस्तान के लोगों में एसास महरूमी पैदा हुई उसकी वज़ा से वाइंतशार हुआ और ये ही वज़ा है कि इस मुल्क को कमजोर करने में ये जो नाइंसाफ ही है इसको फ पंजाब गवर्मन ने एक फैसला किया है कि मुझसफाना तक्सीम होगी पंजाब के बजट की अलाकों के अंदर शेरों के अंदर अगर ये नहीं होती अब आप ये देख लें कि इससे नुकसान क्या एक एक तो नुकसान होता है कि अलाधगी की तरफ लोग चले जाते हैं इंतशार होता है दूसरा अब नुकसान क्या हो रहा है इतना पंजाब का आदा बजट लहुर पे खर्च कर दिया लहुर बेतर हो गया बाकी शहरों से लेकिन उसका नुकसान क्या हुआ कि बाकी अलाकों से लोग लहुर की तरफ आना शुरू हो गए अब लहुर के अंदर वो मसले मसाइल आ रहे हैं जो आगे लहुर के लोगों की जिन्दगी खत्रे में डाल रही है ये जो आज़ आप बाहर पलूशन द ना करें हिंदुस्तान से आती है पलूशन वो भी है एक ये भी है कि दरखत काट दी है लहुर का जो ग्रीन कवर था वो कम कर दी है लेकिन एक साइज भी बन गये लहुर इतना बड़ा हो गया है और जब एक शेहर बढ़ता जाता है कॉन्क्रीट बढ़ती जाती है तो जो स वो दुनिया में सबसे ज्यादा हैं और इसका नुक्सान बचों को चोटे बचों को और बुडों को ये आने वाले दिनों में इतना इसका नुक्सान होना है बिमारिया होनी है और बचों के अंदर एक एक बिमारिया स्टंटिड लंग ग्रोथ वो लंग ही नहीं पूरी तर आपने स्टेप लिया पहले तो मैं आपको इसकी मुबार्की देता हूँ कि आपने सोचा पहली दफा के एक एक इंक्लूसिफ डिवेलिप्पन्ट हो सारों को खितों को बराबर का उनको शेयर मिले दूसरा अस्पान बुजदार साहब चीफ मिनस्टर साहब मैं या सो दिन हो चुके हैं और जगा जगा मैंने बड़ी अजीब किसम की तनकीद भी सुनी कि जी अस्पान बुजदार को आपने गलत आदमी बना दिया है हर चीजा की मैंने चीज़ें सुनी तो मैं आज सो दिन हो गए है मैं आपको भी कहना चाहता हूँ कि देखें जो सरब्रा होता है उसकी क्वालिटी क्या होती है सबसे बड़ी एक क्वालिटी सबसे ज्यादा है बाकी इस अच्छी अच्छी भी क्वालिटी सो हो लेकिन अगर एक क्वालिटी ना हो कोई बाकी क्वालिटी का कोई फाइदा ने और वो है इमानदारी मैंने अभी तक और मुझे मैं सीम साभ आपको इस चीज की मुबार्की देता हूँ किसी ने मुझे आज तक यह नहीं कहा इन सौ दिनों में कि जनाब चीफ मिनस्टर साभ कोई कमिशन ले रहे हैं कोई पैसा बना रहा है कोई फैक्टरी बना रहा है कोई onset कोई लिंडन में फ्लैट ले रहा है कोई पैरस में मैंने नहीं सुना के किसी ने कह जी कि अथ हूँ कि के यहांसे पैसा मँनी रॉन्डर करके बाहिर ले गया यह देखें लेकिन मेरी कौम ने एक ऐसे बरदाश किया है कि हुकमरानी हो रही है पाकिस्तान में प्रापिटीज खरीदी जा रही है पाकिस्तान से बाहर छुटियां हो रही है बाहर इलाज हो रहा है बाहर इदे हो रही है बाहर बच्चे पाड़े हैं बाहर और हुकमरानी कर रहे हैं पाकिस्तान में ये अब सब के लिए मुझे ये समझाएं कि ये कैसा लीडर होगा वो कैसे वफदार होगा अपने मुलक से जब उसकी अर्बो रुपए की दौलत बाहर पड़ी है वो जो लीडर जिसकी छुटिया ही पाकिस्तान में नहीं है और जिसके बचे बाहर पड़ रहे हैं और बाहर बिजनस कर रहे हैं जिसकी बिजनस बाहर है ये सोचें कि हुकमरानी पाकिस्तान में और बिजनस पाकिस्तान से बाहर और फिर लोगों को बाहर कह रहे हैं कि पाकिस्तान में आके सर्माया कारी करो तो हमने कैसे इन लोगों को बरदाश किया आज जो आप ये देख रहे हैं खसारे ये जो मुलक एक वो मुलक जो सारे इस अलाके में एशिया में सबसे तेजी से तरकी कर रहा था जब हम स्कूल में पढ़ते थे वो आज एक वो हाल है आज ये छोड़के गए हैं जिदर कि फिर से मैं ये लोगों को समझाता हूँ कि आपको समझ आनी चाहिए इस मुलक से क्या हुआ कहां सिंगापूर पचास साल पहले और कहां पाकिस्तान था पाकिस्तान को सारी दुनिया आपने अगर पाकिस्तान को लीडर्स को देखना था देखें कि यूब खान जब बाहर गया है अमरीका गया तो उसको कैसी रेसेप्शन मिली एरपोर्ट पे प्राइमर प्रेजिडंट मिलने आया है सड़कों पे ओपन गाड़ी में फिर रहा है जब इंग्रंड गया तो पाकिस्तान के सरब्रागों क्या रिसेप्शन मिली क्या रिस्पेक्ट थी उसकी तो पाकिस्तान कहां था कहां सिंगापूर था अज 21 करोड के पाकिस्टानियों की xpourts हमारी xpourts है 24 अरप डालर और सिंगापूर जो 50 लाग का सिंगापूर है उसकी xpourts 330 अरप डालर है म्लेशया की 220 अरप डालर xpourts है 6 करोड का म्लेशया तो हम जो ये पीछे रह गए हैं इसकी बहुत बड़ी वजाई है कि जो इस मुलक के ओपर हुकम रानी करते थे उनके स्टेक्स ही नहीं थे पाकिस्तान में उनकों के फिकर थी कि मुलक बैंक्राप्ट हो रहा है करजे ले रहे हैं करजे वापस कैसे करने हैं कर्जे ले रहे हैं उन प्रोजेक्ट के लिए जो मुजीद और नुकसान खसारा कर रहे हैं आप अगर कर्जा लेना भी था तो उस प्रोजेक्ट के लिए कर्जा ले जो आपके लिए वेल्थ क्रियेट करे रहे दौलत बनाए मlezet मैं फाक्टरी में नफ़ा होता है मैं फिर वापस कर देता हूं लेकिन यह औरेंज ट्रेंड यह मेट्रोज तो मजीद और नुकसान कर रही है इन के लिए करदे लिए और मजीद नुकसान किया करदे और चड़ते गए तो क्या उनको फिकर नहीं थी अगर मेरा भी सब कुछ बाहर हो मुझे क्या फिकर हो के मुल्क मुक्रूज होता जाए इसलिए अस्मान बुजदार का ये है कि इसका जीना मरना सब कुछ पाकिस्तान में है अब ये जो कदम उठाया लोग इसकी उपर अभी कि मैं हरान हो कि मीडियाने में सीज ख सीज को इतना नहीं उठाया ये जो एंटी अन्क्रोच्पंट ड्राइव है अब ये अन्क्रोच्पंट है क्या एक तो होती है ना कि मेरी زमीन पर कोई कभजा कर ले वो भी होता है लेकिन एक है कि सरकारी जमीन पे कबजा कर ले पहले तो यह हमें पाकिस्तान में यह समझना है कि सरकारी जमीन का मतलब अवाम की जमीन यह मेरी जमीन तो नहीं है यह जो इनोंने एंटी इंक्रोच्पन ड्राइब पे जमीने छड़वाई हैं अब तक 160 अरब रुपै की 160 अरब रुपै की इन्होंने जमीने जो कबजा हुए थे वो छुडवाई है अब ये सोचें कि किसका फाइदा हो रहा है ये अवाम का फाइदा हो रहा है ये अवाम की दौलत है अवाम की जमीने जो छुड़ाई जा रही है और इसमें बड़े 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 माफियφें जिनके खलाफ टकर लिया तो पहले क्यू नहीं हुआ क्यू नहीं पहले किसी तरही ने फिकर की कि ये ओ आवाम की जमीनों के ने पर कब्झें वूए इसलाम अबाद में साड़े तीन सो अरब रुपए की जबीन चड़वाई है कबजा ग्रूप से अब ये आपने समझना है कि जब ये ये जो ड्राइव है ये एंटी इंक्रोच्मेंट ये अवाम की अवाम के लिए हो रही है अवाम के सासे हैं जब करॉपशन के खलाफ ड्राइव करते हैं ये अवाम का पैसा चौरी होता है जो भी करॉपशन होती है ये याद रखें ये अवाम को उसकी कीमत अदा करनी पड़ती है करॉपशन कैसी। अब मैं तो ओफिस पे बेटा हो नँ चार मीने से अब मैं आपको समझाता हूँ होता क्या है कोई इन्वेस्टर आता है और बड़े माशालला अल्ला का करम है कि जो जिस तरह के इन्वेस्टर आप पाकिस्तान आ रहे हैं इन्शालला ये मुल्क में आने वाले दिनों में आप देखेंगे क्या अच्छा टाइम आएगा अब होता क्या है इन्वेस्टर आता है जी इन्वेस्टर कहता है जी कि अच्छा जी मैं मसन मसन मैं एक मसाल दे रहा हूँ मैं क्योंके अभी बात नी करूँगा एक्जैक्ट चीजों पर जो मेरे सामने आ रही है लेकिन मसलिल में मैं कहता हूँ अच्छा जी मैं ये आपको गैस बेचना चाहता हूँ आपने गैस खरीद दी है सिर्फ आपने करना किया है गैस मसलिल दस सेंट की दस रुपए की गैस है आप उसे सरफ ये कह दें अच्छा जी मैं आपसे 12 रुपए की खरीद ले तो बताना ना किसी को मैं 12 रुपए की गैस खरीदा हूँ जो इसकी कीमत अद 10 रुपए तो वो जो एक्स्टा 2 रुपए मेरी जेब में आते हैं उसकी कीमत अवाम मेंगी गैस से देती है जब बिजली के पावर स्टेशन के उपर जब ये आई पी पी जड़ लगई तो इनके उपर जब रेट दी गई तो उस जो रेट अगर जब मैं सिर्फ पैसा बनाने के लिए करना है कि बज़ए मैं उसको रेट दू, 10 रुपए की में 12 रुपए की दे देता ओ वो 12 रुपए के अंदर मेरे पास अरबो रुपए आ जाता है लेकिन कम को बज़ए 10 रुपए की 12ी पजली पड़ जाती है तो इस तरह मेंगाई होती है जब करॉप्शन होती है तो वो कीमत अवाम अदा करती है ये कोई हकूमत का पैसा नहीं चोरी होता है ये अवाम का पैसा चोरी होता है अब इसलिए दुनिया करॉप्शन के उपर पूरी तरह कोई भी कोई भी माश्रा जो आगे बढ़ता है वो कर्मपशन को फड़कने नहीं देता पूरे उनके अधारे कर्मपशन को कंट्रोल करते हैं क्योंकि वो उनको अवाम की फिकर होती है होता क्या कि आपकी अगर आप मेगी बिजली और गैस देते हैं तो आपकी जो इंडिस्ट्री है वो मकाबला नहीं कर सकती हिंदुस्तान की और बंगलादेश की इंडिस्ट्री से तो आपकी इंडिस्ट्री पीछे रह जाती है आपकी इंडिस्ट्री हम बंद होनी शुरू हो जाती है बेरोजगारी होनी शुरू हो जाती है आपके पास foreign exchange काम हो जाता है डालर की काम हो जाता है रुपया गिरना शुरू हो जाता है डालर महिंगा हो जाता है तो जब corruption करते हैं वो सारे माशरे को तबाह करते है इसलिए मुल्क जब उपर जाता है जो भी मुल्क उपर जाता है जो भी मुल्क खुशाल है वह करप्शन नहीं है सुजलंड देख ले न्यूजलंड जो मुल्क देख ले जो खुशाल है जनके लोग खुशाल है वह करप्शन नहीं है चाइना ने जब ये उपर जा रहा था और अब चाइना दुनिया की सबसे तेजी से economy उपर जा रही है, चाइना ने सबसे पहले, ये पिछले पांच साल में, हम अभी जब चाइना गए थे, तो उन्हों ने बताया, कम अज़ कम assembly के अंदर, ये क्या हो रहा है, हमारे उपर कह रहे हैं, बार बार ये opposition वाले के जी ये government हमारे उपर इंतकामी कारवाई कह रही है, कौन सी इंतकामी कारवाई कह रही है, अभी तक एक nab का case हमारे दोर में नहीं हुआ, सारे nab के case पहले के चल रहे हैं, पिछले एक एक साल पह ही हैं ये फेक अकाउंट्स जिसके पर शोर मचाया हुए वो 2015 में पहली दफ़ा आया था सामने लेकिन क्योंके उस वगत अपनी चार्टर अफ डिमॉक्रिसी के नाम पे एक मुक्मुका हुआ था कुछ नहीं हुआ फिर 2017 में पदा चला फेक अकाउंट्स है फिर कुछ नहीं ह हुआ ये फिर जब केटिकर गर्वर्मन्ट आई तो चीफ जस्टिस ने एक्शन लिया फेक अकाउंट्स पे तो हमने तो कुछ नहीं किया हमने तो सिर्फ रोकी नहीं कारवाई लेकिन शोर वाम में चाह हुआ है कि जी ये देखें तरीके साफ ने क्या किया अब और क्या कि कि अकाउंटिबिलिटी कमिटी के उपर बठाने लगे हैं जो कमिटी पारलिमेंट में इतसाब करती है उसके पर शबाश्री बैठ जाएंगे वो दुनिया में मजाख ओड़ेगा हमारी जमूरियत का मजाख ओड़ेगा ओड़ा है दुनिया के अंदर कि एक तरफ आप कह र कानून असेंबली ने पास किया कि एक मुझरिम एक करप्ट आदमी पार्टी की सरवराई कर सकता है एक नैशनल असेंबली एक पारलिमंट कानून पास करती है तो क्या हमारी जमूरियत की क्या रेपृटेशन रह गई एक तरफ कहते हैं जी बड़ी मुकद्द्स है पारलिम कर देते हैं मैं अपने अपने जो पार्टी की हमारी लीडर्शिप है मैंने उनको का जो भी ये कहते हैं इनकी बात मानते रहां सिर्फ एक बात हम मान नहीं सकते हैं आप आप ने कहना है कि जी वो साध रफीक को जे असेमिली में लाने दो शबाज श्रीफ ऑप अपोजिशन लीडऱ् मंत बन जाए हमने दानली को पर कमिशन बनानी है बना दो लेकिन एक चीज़ हम मान नहीं सकते हैं ये नहीं हो सकता कि हम आप इतसाब से पीछे हट जाए इसलिए इसलिए कि ये इस मुल्क की सालमियत के लिए इसके फ्यूचर के लिए हमारी आने वाली नसलों के लिए जब तक हमने इस मुल्क में करॉप्शन को हाथ ना डाला करॉप्ट लोगों को हमने जेलों में ना डाला इस मुल्क का मुस्तिक्बल खत्रे में है इसलिए हम सारी आपकी बाते मान लेंगे लेकिन हम ये नहां हमें कहना कि अकाउंटबिलिटी से पीछे आट जा मैंने बाइस साल पहले सियासिती में आया था करॉप्शन के खलाफ और अगर अगर आज आज ये कहते हैं कि जहुमूरियत बचाने के लिए मुफामत कर ले जी अच्छा महौल कर दें असेम्बली में पहले आप गर्मन को इस्तमाल करते हैं पैसा बनाने के लिए फिर असेम्बली को इस्तमाल करते हैं वो करॉप्शन का पैसा बचाने के लिए ये नहीं होगा ये मैं आज आपको कह रहा हूँ कि हम जितना भी जो भी हो जाएं ये हमारी आखरी चीज अच्छा जी आप मैं सिर्फ तीर चार मोटी चीज़ बात करना चाहता हूँ जो के हम आगे जो हमारा आगे का डारेक्शन है सबसे पहले हमने जो सिवल प्रॉसीजर कोड जो हमने उसका चानून ले किया आएं वो अभी कर रहे हैं उसकी लेजिसलेशन बन गया है अब जैसी मौहल अभी तक तो स्टेंडिंग कमिटी जी नहीं ती अब आएं तो हमने सबसे पहले कानून जो पास करना है वो यह किस inval को का हमने फैसला करวाना है तीस-तीस साल लग जाते हैं जमीन के केसिसे बहुरी हुए हैं अदालते हैं बेटा शुरू करता है और वो बूड़ा हो जाता जब तक केस का फैसला नहीं आता तो हमने ये बड़ी मुशकल से बार के साथ सब के साथ मिल के हमने फैसला किया है और ये इन्शालला ये पंजाब पखतूनखुआ में, बिलूचिस्तान में और इन्शालला फैडरल गर्वर्मन्ट में पहले तो ये एक बहुत बड़ा इंशाला एक तब्दीली आएगे जो 1907 का सिवल प्रोसीजर का कोड था वो इधर पहली दफ़ा पंजाब में और इंशाला सेंटर में चेंज होगा पक्तूरवा में हो चुका है इसके साथ-साथ जो पुलीस रिफॉर्मज हैं ये बहुत अहम है पुलीस को जो पुलिटसाइज किया गया इसका बड़ा हमें नुकसान हुआ है हमारे मुल्क को इसका नुकसान होता है क्योंके इससे पुलीस कभी भी लोगों को तहफुज निफ फराम कर सकती है तो ये जो डी पुलिटिसाइजेशन और प्रोफेशलिजम पुलीस की है ये बड़ा एक मुशकल काम है खास तोर पर पंजाब में क्योंके पुलिटिसाइजेशन हुई है पुलीस की इसके उपर हमने अब पूरा जोर लगा रहे हैं पुलीस को एक ऐसा एदारा बनाने के लि मौनिटरिंग करें चीफ मिनिस्टर आपके अपके जो किंप्लेंट सेल के अंदर पुलीस के विलेए सेपरर बड़ाए कि कोई पुलीस किंप्लेंट्स हो आपके पास आए आई जी साब को दे ताके इनको हल करे ताके चेको पुलीस के उपर उसके लावा जो हमारी अग्रिकल्चर रिफॉर्म्स हैं ये बड़ी जरूरी है पंजाब के अंदर मैं सिर्फ आपको ये बता दू कि इसके उपर एक नईी सोच आ रही है और सोच वो ये है कि किसान कैसे किसान ज्यादा पैसा बना सकता है होता क्या है कि हम करते हैं कि किसान को हम मसल गन्य की एक सो असी दे देते हैं मसल गन्य का या गंदम की जो भी तेरा सो दे देते हैं होता क्या है कि इंटरनेशनल मारकेट पर वो कीमत नहीं होती उसकी वज़ा से वो गर्बंट सपोर्ट प्राइस भी देती है लेकिन किसान को वो कीमत नी मिलती हम ये कोशिशे कर रहे हैं कि किसान की प्रोड़क्टिविटी बढ़ाएं उसकी जील्ड बढ़ाएं यानि उसकी पैदावार बढ़ाएं अगर वो आज चालीस बन ले रहा है किसी की चीज़ की भी गंदम की कपास की वो हम उसको ऐसी उसकी प्रोड़क्टिविटी बढ़ाएं कि वो चालीस से असी मन पे चला जाएं सतर मन पे चला जाएं तो उसी जमीन से उसके पास पैसा ज्यादा आना शुरू हो जाएं और कीमत अगर उपर कीमते बढ़ाते हैं वो और मसला बन जाता है अगर हम अगर उसको नहीं भी मिल दी लेकिन अगर उसकी प्रोड़क्टिविटी बढ़ जाए जो आप हिंदुस्तान में देख लें यॉरप में देख लें वो कितनी उसी एकर जमीन से कितना ज्यादा उन को मिल जाता है क्योंकि नई टेक्नीक्स आ गई हैं पानी की इस्तमाल करने की नई टेक्नीक्स आ गई हैं तो ये इन्शालला हमारी जो टास्क फोर्स बनी हुई है वो सारी नई टेक्नीक्स अप छोटे किसानों के पास लेके आएं ताकि वो अपनी पैदावार बढ़ा सके उसे मुलकों भी फाइदा होगा हमारी ओवरॉल पैदावार भी बढ़ जाएगी और किसान के पास पैसा आ जाएगा हमने असल में छोटे किसान को उपर उठाना है और उसके लिए हम ये नई चीजे लेके आ रहे हैं मैं वो बात नहीं करूँगा वो जो मैं पहले भी कर बैठा हूँ जो मुर्गी मुर्गियों के अंडे जो हमने जो वो रेलू कटों को हमने ठीक करना है मैं आपको बता चुका हम पहले भी कोशिश साही है कि छोटे किसान की मदद की जाए चोटी चोटी चीजों से वो अपनी औरतें बैठी हुए अध्यात में वो अपनी कैसे आमदनी बढ़ा सकती है गुर्बत हमने कैसे कम करनी है ये मेरी बारी तो बड़ा शोर मचाया था लेकिन जब बिल गेट्स ने कहा तो सारों नितालिया बजानी शुरू होगी ये बड़ा अचा उसका तरीका है बिल गेट्स ने कहा दिया कि ऐसे गुर्बत कम होगी मैंने एक चीज़ और अकलियतों की बात करनी थी ये बड़ा जरूरी है पंजाब में क्योंके पंजाब हमारा सबसे बड़ा सूबा है देखें काइद आजम ने जो पाकिस्तान बनाया था जो पाकिस्तान की पूरी मूवमन्ट की थी ये हमें सब को समझना क्यों की थी काइद आजम अंग्रेज से हिंदु अजादी चाते थे वो कांग्रेस के अंदर सबसे ताकतवार पॉलिटेशन थे सबसे अकलमान सबसे उन्चा कद था उनका कांग्रेस के अंदर और उनको कहते थे हिंदु मुस्लमान यूनिटी यानि इंबैस्टर थे हिंदु और मुस्लमानों को कठा करने के लिए किसी वज़ा से काइद आजम अलयदा हुए और वो वज़ा ये थी कि उनको आहिस्ता आहिस्ता एसास हुआ कि जो कांग्रेस हिंदुस्तान मांग रही है उसमें मुसलमानों को बराबर का शेरी नहीं समझा जाएगा ये वज़ा थी काइद आजम अलयदा हुए उन्होंने फिर पाकिस्तान की पूरी मुवमेंट चलाई इसलिए कि वो एक अजाद मुलक में रहना चाहते थे वो एक सेकंड क्लास सिटिजन नहीं रहना चाहते थे ये थी काइद आजम की सारी और आज के हिंदुस्तान में मैं अभी वो नसीर अदिन शाह का पढ़़ा था जो एक्टर वो जो वो जो आप बाते कर रहे हैं वो सारी वो चीजे हैं जो काइद आजम तब कर चुके थे कि उन्होंने का था कि हिंदुस्तान में मुसल्मानों को बराबर का शेरी नहीं समझा जाएगा वो आज हिंदुस्तान में हो रहा है तो हमने इससे क्या सबक सीखना है हमने पाकिस्तान को वो मुल्क बनाना है जिदर हमारी अकलियतों को बराबर के हकूँक मिलें वो बराबर के शेरी हो यह जरूरी है समझना यह मुल्क इसलिए बना था कि एक लीडर ने एक अजीम लीडर की अजीम सोई वो समझ गया कि जैसे हिंदुस्तान के अंदर उनको नहीं बराबर का शेरी समझ जाए गया तो इसलिए उन्होंने पाकिस्तान के लिए पूरी जदोज़े की और उसलिए उनकी तक्रीर थी उनकी 1948 की फेमस तक्रीर थी कि आपका जो मर्जी दीन है आप बराबर के शेरी है पाकिस्तान में और उससे पहले जो हमारे नभी सल्लाव आले वसल्म उन्होंने मदीना के अंदर एक कॉंस्टिशन बनाई थी और उन्होंने एक वो कॉंस्टिशन अभी भी है सेंट कैथरिन्स चर्च में जो उन्होंने मसी बरादरी के साथ बनाई थी क्रिस्टिंस के साथ बनाई थी वो अभी भी अवेलेबल है कि हम उन्होंने का था क्यामत तक ये सुनने जरा क्यामत तक मुसल्मान प्रोटेक्ट करेंगे असायों के सारे उनके गिर्जे उनके अइबादतगाउ उनके हकूख सब वो अभी तक है कॉंस्टिउशन तो हम यह याद रखेंगे जो काइद आज हम कह रहे थे वो नभी सल्लाव आले वसल्म की बात कर रहे थे और हमने पाकिस्तान में यह साबत करना है कि हमने अपने जो भी मानॉरिटीज थैं जो भी अगियते हैं हमने उनको बराबर के शीरी बनाना है और यह सबसे ज़्यादा हमने खास दोगाँ पे निरंदर मोड्यरी के हंद horseतान को बताना है कि हम अपनी अकलियतों को कैसे रखते हैं और आप अपनी अकलियतों कैसे रखते हैं मैं आखर में अपने वजीर मेरे यां बैठे हुए हैं पंजाब के वजीर मैं आप सब को ये कहना चाहता हूँ कि देखें ये बड़ा जरूरी है आपके लिए समझना कि अल्ला ने आपको एक बड़ा एक ऐसे पाकिस्तान के टाइम पे आपको जिम्मदारी दिया है एक ऐसा ये वक्त है जो कौम की जिन्दगी में कभी कभी आता है ये आपके लिए बड़ी एक एक ऐसा टाइम है जिदर आप अपने आपको थाबत कर सकते हैं आप अपनी सलाईतें दखा सकते हैं आप अपने आपको प्रूव कर सकते हैं आप जितनी मेनत करेंगे कभी भी एक वजारत वजीर को नहीं बनाती कि वह बड़िया अच्छी वजारत थे तो उसमें मैं जाना चाता हूं वजीर वजारत को बनाता है जतनी वह मेर्थ करता है वह जिमेदारी ये पूरी वजारत को ठा कि कहां से कान ले जाता है आपके पास एक सुनरी मौका है ये ऐसा मौका है कि अगर आप इसमें सही तरह काम करें, द्यानदारी से काम करें, अपनी वजारत को लीडर्शिप प्रोवाइड करें, ये बड़ा अच्छा मौका है आपको एक लीडर बनने का, क्योंकि आप एक दम उपर आ जाएंगे, जिस तरह हमारे कई वजीर मुझे न सिर्फ एक मिनिस्टर अफ स्टेट बनाया था, उसने इतना जबरदस काम किया अपनी मिनिस्टरी में कि उसको हमें फेडरल मिनिस्टर बना दिये, तो आपके लिए बड़ा च्छा टाइम है, अपने आपको थाबत करें, मैं देख रहा हूँ मुझे आपके सारे रिजल्ट पूरी करनी हैं, और दूसरा, आपने अपनी वजारत में अपनी मिसाल से खर्चे कम करने हैं, हमें बड़ी बुरी आदत पढ़ गई है, हमारे जो भी हुकमरान उनिस सो सुन्तालिस के बाद आया हैं, वो ऐसे जब एक्तिदार में आते हैं, जब वजारते मिलती हैं, शहना लाइफ स्टाल होता है, उनका प्रोटोकॉल और इसमें ज्यादा पढ़ जाते हैं, और सरकारी खर्चे को करते हैं, याद रखें जो सरकारी खर्चा है, यह मतलब यह कि आप अवाम का पैसा खर्च कर रहे हैं, जब सरकारी खर्चा क्या होता है, टेक्स का पेर का पैसा होत यह सोचे हैं हमेशा सोचे मैं जब मुझे उन्हें प्राइम मिनस्टर हाउस का जी कि प्राइम मिनस्टर हाउस में वो एक किसी पुलिटिकल पार्टी की किसी नमाइन देने का कि जी देखें वो अगर वो प्राइम मिनस्टर हाउस में रहना नहीं चाते तो यूनिवरस्टी क यू बना रहे हैं क्योंकि अगला प्राइम मिनस्टर रहना चाहेगा तो मैं अब इस पार्टी का नाम नहीं लेता है जिस पार्टी से वो बोल रही थी उनको फिकर नहीं करने चाहिए बड़ी दूर तक आपका प्राइम मिनस्टर नहीं बनने लगा आगे लिए बात ये है बात ये है कि कैसे कोई भी इतने बड़े गवर्णर हाउसز में और शुकर है चाहड़ी सर्फर साब नहीं रहे रह रह रहरे गवर्णर हाउस में तरफ उसको ऑफिस में इस्तेमाल करते हैं कि कैसे एक आदमी इतने ज्यादा नौकर और गवर्ण जो अंग्रेज करता था घुलामों से वो हम आके शुरू कर दें ये तो हमारे लोग हैं अंग्रेज के लोग नहीं थे अपने मुल्क में वो ऐसे नहीं रहता जब मैं पहली दोब बरतानिया गया मैं हरान हो गया देखक वो डाउनिंग स्ट्रीट को आप देखें वो इतनी से छोटी से छोटा सा जगह है वो उस डाउनिंग स्ट्रीट में बरतानिया का प्राइम मैंस्टर रहता है जिसने जो एक वक पस आदी दुनिया के पर हकुमत करती थी वो डाउनिंग स्ट्रीट के अंदर रहता है जिद जिदर टोरी बिलेर उनका प्राइम मिनिस्टर था उसका एक बचाओ और हो गया को चौथा बचाओ गया तो उसको एक अलगा कमरा बनाना पड़ा इतनी जी है वो डाउनिंग स्ट्रीट में प्राइम मिनिस्टर रहते है जिदर पचास मुसल्मान मुलकों की मलाके जो हमारी स जलाना आम दिनी है वो बरतानिया के बराबर है तो वो तो साथगी से रहता है और हम यहाँ पैसे एक तरफ से करजे ले रहे हैं मकरूज मुलक और बादशाओं की तरह रहे हैं बड़ी बड़ी गाड़ियां प्राइम मिनस्टर हावस पर पता है कितनी गाड़ियां थी 84 थे नके खर्च जिरा देखे जड़ा कभी हाशिमा आपको ऑनकी भी खर्चे बताने चाहिए हैं कि खादम कितनी खर्च कर रहा था बचारे अवाम की तो हमें आप सब को वजीरों को आपको यह याद रखना जाए कि जो भी आप करें याद रखे जब आप सरकार का पैसा ख खर्च होना चाहिए था, वो आपके उपर खर्च हो रहा है, यह अपने जेन में डालना, यह जुरूर आप समझना, मैं अगर यह कोई ड्रामे नहीं करता, मैं भी बड़ा अच्छा, वो बड़े बड़े लौंज हैं, बड़े बड़े और वो प्राइम मिनस्ट राउस के, ब मेरे मुल्क में, मेरे मुल्क में गुर्बत है, हम अपने बचों को भी सोगत पढ़ा नहीं सकते हैं, तो मुझे यह एहसास है, इसलिए मैं करता हूँ, इसलिए कोशिश करता हूँ, एक एक रुपया जो खर्चों मेरे उपर वो देख कियो, इसलिए मैं डाउन साइजिंग कर रहा हूँ सब की, इसलिए मैं आप सब के भी वजीरों को भी कहता हूँ कि प्लीज, आप जब भी जो भी सरकारी खर्चा करें, यह याद रखें कि आप इस मुल्क के अंदर लोगों के मुस्तिक लोग हैं, घरीब लोग हैं, हमारा मुल्क पीछे रह गया है, और हमने वा प्लक किया इनको, कि हमें इनके लिए कुछ करना चाहिए, मुझे इतनी खुशी हुई उसमान आपका कि आपने अगले दन से शुरू कर दिया काम, पांच, पांच, एक मिन, एक मिन, पांच पनागा लोहौर में, पिंडी में बन रही हैं, पिंडी में दो बनने वाली हैं, और पिशावर में पनागा इनी बनी, वो शाम को वो बस भीजते हैं सारे पिशावर के अंदर देखते हैं, कोई लोग सड़कों पर सोय हो तो उनको उठा के पनागा हमें लेके जाते हैं, तो मैं, मुझे, मुझे, जब से ये बन रही हैं पनागा, आप यकीन करें, अभी म कहीं और फंक्शन पर था, तो मुझे लोग अब आके कह रहे हैं, कि जी हम भी पनागा खोलना चाहते हैं, कराची में लोग पनागा खोलना चाहते हैं, डिविजन हेड़कों पर लोग कहते हैं, जी हम भी पनागा खोलना चाहते हैं, ये है हमारा मुल्क, जब वो देखते ह है के हकोमत कुछ कर रही है तो लोग हमारे से आगे निकल जाते हैं इन्सानियत की खिडमत करने के लिए तो ये याद रखें कि लाँएं आपके मुलक को सब क्छ दिया है हमारे पस लाँने किसी चीज़ की कबे नहीं छोड़ी हमने हमने खुम्ने जलम की अपने मुलक से सही गविनंस नहीं दी अभी जो मेरे पास एक्जॉन आया था मैं ये हमेशे अपने लोगों को बताता हूँ ये आप सब याद रखें क्योंकि एप्रिल तक रिजल्ट आ जाएगा मार्च एप्रिल तक एक्जॉन जो है ये इस दुनिया की सबसे बड़ी ओल ड्रिलिंग कमपनी है सताइस साल के बाद पाकिस्तान आई है उनका हेड जो है वो मेरे से मिलने आया तो मुझे कहता कि हमने एक चीज आफशोर देखी है समूंदर के अंदर जो एक हमें ऐसे लग रहा है कि उसके अंदर बहुत ज़्यादा गैस है और वो कहता है कि हमें पता तब लेकिन हम कह नहीं सकते वो जो वो कहते है जब हम उनकी किष्टी आ गई अप आप उँच गई है और वो ड्रिलिंग शुरू कर रही है तो वो कहता हम ड्रिलिंग करेंगे तो जब वो जो बना हुआ है एक छोटी सी पहाड़ी उसके समंदर के नीचे बनी हुई है उसके अंदर जब हम ड्रिल करेंगे तो तब हमें पता चलेगा कि उस पे हमें लग तो रहाए गैस है लेकिन हो सकता है गैस लीक कर गई हो तो हमें पता नहीं कि लीक किया या वहाँ है हमें कहता है यह नहीं पता कि गैस लीक कर गई है या अभी वहाँ है लेकिन जब हम ड्रिल करेंगे तो हमें पता चलेगा और कहता कि अगर वहाँ गैस लीक ना की हो तो पचास साल तक पाकिस्तान के लोगों को गैस का कोई मसला नहीं पड़ेगा इतनी ज्यादा गैस है तो मैं यह अब मैं यह जो अल्ला में मानने वाला इनसान हूँ मैं यह समझता हूँ कि अगर हमारी हुकूमतیں वो ही जो के जसली पाकिस्तान बना था फलाई रियास्त हमने अगर अपनी इंसानियत की खिदमत की हमने अपने लोगों का ध्यान रखा जिस तरह पना गा उस तरह और हमने अपने गरीब लोगों की मदद की तो इन्शालला एपरिल में हमें खबर आएगी कि 50 साल तक पाकिस्तान में गैस की भी कभी कभी नहीं होगी और एक्सपोर्ट भी करने के लिए बहुत ज़्यादा होगी मैं आप सब का शुकर गुजार हूँ और सीम साब आपका भी हाशिम जबरदस प्रिजेंटेशन दी आपका भी मैं वजीरों को सब को मैं उमीद रखता हूँ कि आप कोई भी आप मुझे मायूस नी करेंगे बहुत बहुत शुक्रिया इदर से बहुत शुक्रिया खवतीनों हज़रा आप सब की तश्रीफ आवरी का और अब आप नारों की गूज मंजाब हुकूमत की सो रोजा कारकरदगी के हवाले से तक्रीब का इनकाद